Hi viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल green chicken. हमने आपके साथ already butter chicken, Afghani chicken, silver chicken और Chicken Changezi की रेसिपी शेयर की हुई है। व्यूअर्स की डिमांड थी कि आप चिकन ग्रेवी की कुछ और रेसिपी शेयर करें, इसलिए आज हम बनाएंगे हरा भरा green chicken. तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Green chicken बनाने के लिए हमने लिया है 1 कप हरा धनिया, 1 कप पुदीने के पत्ते, 2 टेबलस्पून हमने लिए हैं मगजबीज यानी कि मेलन सीड्स, 1 टेबलस्पून जितनी हमने लहसुन की कलियां ली है, साथ ही में हमने लिया है 1 टेबलस्पून जितना अदरक। इस अदरक को हमने छील लिया है। और ली है 10 से 12 छोटी हरी मिर्च और 2 tbsp काजू। इन सारी चीज़ों का पेस्ट बना लेंगे। खड़े मसालों में हमने ली है 5 काली मिर्च, 3 लौंग, 4 छोटी इलायची और दालचीनी के छोटे-छोटे 3 टुकड़े लिए हैं हमने। और हमने लिया है 1 तेज़पत्ता। तो पैन में 4 tbsp तेल हमने अच्छे से गरम कर लिया। तेल अच्छे से गरम हो जाएगा, उसके बाद हम सारे खड़े मसाले इसमें ऐड कर देंगे और कुछ सेकंड तक तेल में सोटे करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज का पेस्ट। तो यहाँ पर हमने 2 मीडियम साइज़ की प्याज का मिक्सी जार में अच्छे से पेस्ट बना लिया और प्याज को हम तेल में भून लेंगे। प्याज को हम तेल में तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा गोल्डन ना हो जाए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। आप चाहें तो हड्डी वाला गोश्त भी ले सकते हैं। चिकन को हम इसमें ऐड कर देंगे। क्योंकि ये green chicken है तो हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड नहीं करेंगे। सूखे मसालों में हम सिर्फ इसमें ऐड करेंगे नमक। तो यहाँ पर हम स्वाद अनुसार या फिर 1 टीस्पून जितना नमक ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल में चिकन को अच्छे से भून लेंगे। देखिए, हाई फ्लेम पर हम चिकन को तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। आप देख सकते हैं कि चिकन का कलर चेंज होने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ हरे धनिए, पुदीने, मगजबीज, लहसुन, अदरक, छोटी हरी मिर्च और काजू का पेस्ट। मिक्सी जार को खंगाल कर हम इसमें 1/4 कप जितना पानी ऐड कर देंगे।
अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। इन सारे मसालों के साथ chicken को अच्छे से मिक्स करेंगे और इन मसालों के साथ हम chicken को आधे घंटे के लिए ढक कर पकाएंगे। देखिए, आधे घंटे तक पकने के दौरान हम इसे बीच-बीच में चेक करते रहेंगे ताकि ये नीचे लग ना जाए। ये देखिए, हमने chicken को इन मसालों के साथ लो फ्लेम पर आधे घंटे के लिए अच्छे से पका लिया है। एक बार इसे चला लेंगे। सारे मसालों के साथ chicken को जब हम अच्छे से पका लें, उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून जितनी मलाई। देखिए, आप यहाँ पर मलाई की जगह दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला और ऐड कर देंगे एक टीस्पून जितनी भुनी हुई कस्तूरी मेथी। साथ ही में हम ग्रेवी के लिए इसमें आधा कप पानी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर इसे और पकाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर green chicken जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। तो गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं हरी मिर्च। देखिए, आप गार्निशिंग के लिए हरी मिर्च के साथ बारीक कटे हुए हरे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो खाने के लिए तैयार है हरा भरा green chicken. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। हमने रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रेवी की बहुत सी रेसिपी शेयर की हुई है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।